स्टूडेंट्स सेकंडेर फिसिक्स चैप्टर नुबर 11 का यह लेक्चर नुबर 8 है जिसमें हमने इंक जैट प्रिंटर के स्ट्रक्चर और वर्किंग को डिस्कस करना है students lecture का आगास लेते हैं ink jet printer के जो structure है जो structure में major parts है उनसे तो पहला जो part है major part वो ink jet nozzle है इसको ink reservoir इसके पीछे एक part होता है ink reservoir जिसमें ink पड़ी होती है उस ink reservoir से ink jet nozzle को मिलेगी और ink jet nozzle उस ink को छोटे छोटे इंतहाई small tiny droplets में convert कर देगा फिर वो जो droplets ink jet nozzle से निकले हैं तो आगे एक electrostatic charging unit है जब जुरूत पढ़ेगी तो electrostatic charging unit से उन आने वाले droplets को charge दे दिया जाएगा और जब जुरूत नहीं होगी तो आने वाले जो droplets से उनको charge नहीं दिया जाएगा तो जुरूत पढ़ने पर electrostatic charging unit जो है वो ink jet nozzle से निकलने वाले droplets को charge देता है और usually negative charge जो है वो दिया जाता है positive charge भी दिया जा सकता है depend करता है ink jet printer बनाने वाले company उसको model उसका design वो उसको कैसे design करने चाहता है लेकिन usually negative charge जो है वो electrostatic charging unit से दिया जाता है वो भी जुरूत पढ़ने पर आगे मैं explain करूँगा कब जुरूत पढ़नी और कब नहीं पढ़नी फिर है students deflection plates तो जब जुरूत पढ़ी है हमने जो ink droplets हैं उनको students हमने charge दे रिया electrostatic charging unit से और जब वो electrostatic charging unit से charge ink droplets निकलेंगे और आगे पास होंगे deflection plates से to deflection plates से वो deflect कर जाएंगे operation plates दो parallel plates है एक के उपर positive charge होता है एक के उपर negative charge होता है तो पीचे से जो droplets आरे है वो negative droplets है so students वो negative droplets जो है वो फिर deflect कर जाएंगे towards positive plate और आगे उनको paper के उपर पहुंचने से रोका जाएगा जब जुरूत नहीं है पेपर के उपर बेजने की तो जारी बात है उनको एक ड्रॉपलेट्स को पहले ही डिफ्लेक्ट करवा लिया जाएगा तो जब डिफ्लेक्ट करवाना है एक ड्रॉपलेट्स को पेपर के उपर पहुंचने से रोकना है त पिर आगे गटर पढ़ावा स्टूजेंट्स गटर जो है जो जब डिफ्लेक्शन होगी और डिफ्लेक्टड इंक ड्रॉपलेट्स गटर में जमा हो जाएंगे और जो गटर इंक होगी गटर में जो जमा होगी तो गटर उसको दुबारे से एक रिजरवायर के तरफ जो जनी ड्रॉप्लेट्स में कनवर्ट करके फोर्स वली आगे एक फोर्स एक कुवत से फाइन नोजल उन ड्रॉपलेट्स को निकाल देती है जुरुत पढ़ने पर उन इंक ड्रॉपलेट्स को चार्ज किया जाता है बाई अलेक्ट्रो स्टैटिक चार्जिंग यूनिट जब इसलिए पर इनी तोर पर जो ऑुछेड्स अपेश्टिक प्लेट्स को उनको चार्ट पार्टिकल्स को डिसलेक्ट कर देंगे इसलिए उन क्फिक को इसलिए प्लेट प करनांब देते हैं तो जो ड्रॉप्ण से आ हैं कि तोड्युंग तोड टूइस प्लेट्स तरु आगे एलेक्ट्र स्टाटिक चार्जिंग यूनिट है जो पढ़ने के अपर वो पार्टिकल्स को जो वो चार्ज करेगा अगर एंक ड्रॉपलेट्स चार्जड नहीं है अन्चार्ड हैं तो वो सीधे गुजर जाएंगे पात आफ अन्चार्ज ड्रॉप उसको पर चार्ज न ब्लीट्र को अगारेगा और पेपर के उपर कोफ़ यूझा कोई एमक्च और प्रिंट को जाएगा टाइप होजाएगा को तो पेपर के ओपर पहुंचने से पहले और रोकने एक तो फिर यह دिया जाएगा अलेक्ट्र स्टेटिक चार्जिंग होंच होगा ठैक्र अन्हों फील्ड आने वाले इंक ड्रॉपलेट्स को यूजली नेगटिव चार्ज दे देता है और नेगटिव ड्रॉपलेट्स जब इस जो डिफ्लेक्शन प्लेट्स अंके द्रिम्हान से गुजरेंगे तो पॉजिटिव प्लेट्स की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएंगे क्यों कि बस स्पेस क्रियेट करनी जब लेटर टाइप करना है तब हम चाहते हैं कि इंक पेपर के उपर पहुंचे और जब कोई स्पेस क्रियेट करनी है चाहते हैं कि तब जो है वो इंक पेपर के उपर ना पहुंचे तो यही चीज़ आगया आपको नोट्स में मिलेगी जब हम य जहांते हैं कि paper के उबर 플ेस हो जो charging control unit है charging control center है ये computer जारी बात है सको computer से instructions मिल रही है computerСंता है computer से इसको instructions मिलती है और charging control unit पहर अलेक्ट्र स्टेक्राइट के charging unit है य.'" इस student ... आफ mi हो जाता है बंद हो जाता है electric field नहीं होता जो charged particle है वो neutral रहते हैं तो uncharted particles uncharted droplets वो बिलकुल straight pass हो जाते हैं deflection plates से हो जाके paper को strike करते हैं और जब कभी जरूरोत हो जानि जब space create करनी हो जब कोई letter type नहीं करना दो letters दो words में space create करनी है दो words में space रखनी है कहीं पर blank area चौड़ना है तो तब हम यह चाते हैं कि किसी तरह की कोई ink paper तक ना पहुंचे फिर उस charging control unit को electrostatic charging unit को on किया जाता है और ink droplets deflect हो जाता है यह थी students working of the inkjet printer कोई आपको question हो, confusion हो तो comment section में पूछिएगा आपको answer मिलेगा, video को like कीज़ेगा, fellows को साथ भी share करना है ताकि सब बच्चों का बला हो सके इंशालला next video में next topic पढ़ेंगे, till then, allahafiz